हेलो फ्रेंड्स, Shivi Ki Rasoi में आप सबका स्वागत है। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब लोग अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। तो आज हम बनाने जा रहे हैं aam panna. इसे गर्मियों में बना के पीना चाहिए, जिससे हमारे शरीर में ताजगी बनी रहती है और इससे हमें लू नहीं लगती है। तो इसे कैसे बनाते हैं, चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसे बनाने के लिए हमने लिए हैं आम यानी kachi carrry, साथ में पुदीने के पत्ते। अब कैरी को हम छील लेंगे और इसकी जो बीज है उसे हम निकाल लेंगे। तो अभी हम इसको रफली चॉप कर लेंगे। तो सारी कैरियों को हमने रफली चॉप कर लिया है। देखिए कैरी हमने सब रफली चॉप कर ली है। अब हम एक बर्तन रखेंगे उस गैस पे, उसमें हम ऐड करेंगे एक गिलास के करीब पानी। अब इसमें हम ऐड कर देंगे जो कैरी हमने काट करके धुल के रखी थी, इसे हम इसमें ऐड कर देंगे। साथ ही इसमें हम ऐड कर देंगे कुछ मसाले। मसालों में हमने लिया है 10 से 12 के करीब Kali mirch, या आधा छोटा चम्मच सौंफ, आधा छोटा चम्मच के करीब जीरा, साथ में थोड़ी सी कश्मीरी lal mirch powder और आधा चम्मच काला नमक और साथ ही में थोड़ा सा सफ़ेद नमक यानी खाने वाला नमक। अब थोड़ी सी इसमें ऐड करेंगे चीनी। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपकी कैरी खट्टी है तो आप थोड़ा ज़्यादा यूज़ करें, कम खट्टी है तो थोड़ी सी चीनी ऐड करें। अब इसमें हम इन सबको मिक्स कर लेंगे और ढक करके करीब 10 मिनट के करीब पका लेंगे। तो देखिए हमारा 5 मिनट बाद हमने देखी है जो हमारी कैरी में अच्छा उबाल आ चुका है और ये हल्की सी सॉफ्ट भी हो चुकी हैं। 5 मिनट इसे हम और पकाएंगे। तो अभी हम इसे गैस को मीडियम आंच पे इसे हम रख के इसे हम पका लेंगे। देखिए 5 मिनट के करीब हमारे हो चुका है, यानी 10 मिनट हो चुके हैं हमारे जो कैरी को पकते हुए, और ये काफ़ी अच्छी पक चुकी है। अब हमें गैस ऑफ कर देंगे और इसे निकाल के ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो कैरी को हमने एक साइड रख दिया है, जब तक ये ठंडी हो रहेंगी फिर हम इसका एक अच्छा सा पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो देखिए कैरी हमारी ठंडी हो चुकी है। अब हम क्या करेंगे, एक मिक्सी का जार लेंगे, उसमें हम ऐड करेंगे जो कैरी का पेस्ट बना कैरी है जिसको हम उबाला था उसे हम इसमें ऐड कर देंगे। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे पुदीने के पत्ते। तो पुदीने के पत्ते हम इसमें ऐड करेंगे। अब हम इन सबको एक अच्छा सा पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो देखिए इसका जो हमने पेस्ट तैयार कर लिया है, अब हम इसे छान लेंगे। तो देखिए इसे अब हम इसे छान लेंगे। तो हमने लिया एक छन्नी, इसमें हम सारा पेस्ट इसमें ऐड कर देंगे। तो अभी हम इसे चम्मच की सहायता से इसे चला लेंगे, जिससे इसका जो एक्स्ट्रा जो है पेस्ट वो सब निकल जाएगा। बाकी तो अभी हमने देखिए इसे निकाल लिया है। अब हम क्या करेंगे, गिलास लेंगे, साथ ही उसमें हम ऐड करेंगे आइस क्यूब। तो हमने दोनों गिलासों में आइस क्यूब ऐड कर दी है। तो अब अब हम इसमें ऐड करेंगे दो चम्मच के करीब जो हमने पेस्ट बना के रखा हुआ था, दो बड़ा चम्मच के करीब हम इसमें पेस्ट तैयार कर डालेंगे। तो देखिए इसमें हमने ऐड कर दिया है। साथ ही में अब हम इसमें ऐड करेंगे ठंडा ठंडा पानी, यानी ठंडा पानी इसमें हम ऐड करेंगे। तो अभी हम इसमें ठंडा पानी हमने इसमें ऐड कर दिया। साथ ही में अब हम इसमें ऐड करेंगे भुना हुआ जीरा। जीरे को हमने तवे पे हल्का सा रोस्ट कर लिया था और उसे पीस लिया है। तो इसे अभी हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा और इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ी सी कश्मीरी lal mirch powder. तो देखिए इसमें हमने थोड़ी सी कश्मीरी lal mirch powder भी ऐड कर दी, बहुत थोड़ी सी। साथ ही अब इसमें हम ऐड कर देंगे chaat masala. अब इसमें हम हमने chaat masala डाल के ऐसे आप सर्व करें। अगर अगर आपको हमारी ये recipe पसंद आए तो please like करें, share करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब।